हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते होंगे दोस्तों कि jssc CGL paper 2 Hindi में आपको हिंदी के 8 महत्वपूर्ण कहानियों के बारे में पढ़ना है, जिसमें मधुआ, ठाकुर का कुआं, नीलम देश की राजकन्या, परिंदे और दिल्ली में एक मौत, वापसी, अभिशप्त और मिसपाल जैसे कहानियों के बारे में पढ़ना है। तो आज से हम लोग कहानी सीरीज को सुचारू ढंग से स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। आज हम लोग इस वीडियो में मधुआ कहानी को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और इससे आगे आने वाले वीडियो ठाकुर का कुआं और उसके बाद क्रमशः कहानियों पर ही बेस्ड होगा, ठीक है दोस्तों। तो आपसे यही उम्मीद है कि आप सबसे पहले हमारे वीडियो देख करके एक बार समझ लें, उसके बाद आप खुद से इस कहानी को रीडिंग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो हम लोग मधुआ चैप्टर को आरंभ करते हैं। उससे पहले हम लोग कवि के जीवन परिचय के बारे में कुछ पढ़ने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। देखिए, मधुआ चैप्टर को लिखे हैं जयशंकर प्रसाद, ठीक है। तो देखिए उन्हीं के बारे में है कि प्रसाद जी का जन्म सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी के प्रसिद्ध सुघनी साहू परिवार में हुआ था, ठीक है। तो देखिए यहाँ से तीन प्रश्न आ जाएगा दोस्तों, जैसा कि पूछा जाएगा कि जय प्र-, जयशंकर प्रसाद जी का जन्म कब हुआ था, तो अठारह सौ नवासी में। कहाँ हुआ था, तो काशी में। और किसके परिवार में हुआ था, तो सुघनी साहू के परिवार में। तो उसी प्रकार से प्रश्न जो है तो होंगे दोस्तों, वो लाइन बाय लाइन बनते ही जाएंगे। आप हर एक लाइन को कृपया ध्यानपूर्वक सुने, ठीक है, और विश्लेषण करें कि कहाँ से प्रश्न आ सकता है, ठीक है। देखिए तो अभी हम लोग जस्ट पढ़े थे कि प्रसाद जी का जन्म सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी के प्रसिद्ध सुघनी साहू परिवार में हुआ था। जब इनकी उम्र बारह वर्ष की थी तो इनके पिता की मृत्यु हो गई थी। पंद्रह वर्ष की उम्र में इनकी माता का भी निधन हो गया। इस कारण इनकी पढ़ाई में बाधा आ गई, ठीक है। इन्होंने अपने घर में ही आगे चलकर हिंदी, उर्दू, संस्कृत, अंग्रेजी की पढ़ाई की। इतिहास से प्रसाद जी को विशेष लगाव रहा है। इतिहास से जयशंकर प्रसाद जी को विशेष लगाव रहा है। देखिए, दो पत्नियों के आकस्मिक गुजर जाने के कारण इन्हें तीसरा ब्याह भी रचना पड़ा। तो देखिए हर एक लाइन से प्रश्न जो है ना वो आते रहेंगे। जैसे कि यहाँ से ही पूछा जाएगा कि जयशंकर प्रसाद जी के कितनी पत्नियां थी, तो तीन, ठीक है। आ, ब्याह रचना पड़ा। इनका निधन नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था, ठीक है। जयशंकर प्रसाद जी का निधन हुआ था नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस में।
अब इनकी कृतियाँ के बारे में पढ़ेंगे तो देखिए, कामायनी महाराणा का महत्व, चित्राधार, प्रेम पथिक, झरना, आंसू तथा लहर, ठीक है, ये सभी क्या है? तो ये सभी काव्य हैं। और अजात शत्रु, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, विशाखा जन्मेजय का, नागयज्ञ, कामना, एक घूंट तथा स्कंदगुप्त सभी क्या हैं? नाटक हैं। और तितली, कंकाल तथा इरावती उपन्यास है। इसके अलावा छाया, प्रतिध्वनि और आकाशदीप तथा इंद्रजाल कहानी संग्रह है तथा काव्य और कला निबंध संग्रह है। तो देखिए, यहाँ से भी प्रश्न आएगा डायरेक्ट कि जयशंकर प्रसाद जी का काव्य संग्रह कौन कौन से हैं। तो चार ऑप्शन वहाँ पास आपके लिए दिया हुआ रहेगा। तो देखिए, यदि हम लोग काव्य संग्रह के बारे में बात करेंगे तो काव्य संग्रह में याद रखिएगा दोस्तों, कामायनी महाराणा का महत्व, चित्राधार, प्रेम पथिक, झरना, आंसू तथा लहर। और आगे देखिए, नाटक की यदि बात करेंगे तो नाटक में हो जाएगा आपका अजात शत्रु, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, विशाख जन्मेजय का नागयज्ञ, कामना, एक घूंट तथा स्कंदगुप्त, ये सभी नाटक हैं। उपन्यास जो हो जाएगा वो तितली, कंकाल तथा इरावती उपन्यास हो जाएगा। और छल, छाया और प्रतिध्वनि और आकाशदीप तथा इंद्रजाल कहानी हो जाएगा। और काव्य और कला निबंध संग्रह हो जाएगा। प्रसाद जी ने प्रेमचंद के समांतर कुछ कहानियां भी लिखी है। ठीक है, जो जयशंकर प्रसाद है ना, वो प्रेमचंद के समानांतर भी कुछ कहानियां लिखे हैं। देखिए, मधुआ कहानी में मधुआ नामक एक बच्चे का आ जाने से एक शराबी का जीवन सुधरता सा दिखाई देता है। तो इसी मधुआ के बारे में हम लोग इस कहानी के बारे में पढ़ेंगे। इस कहानी का मेनली यही उद्देश्य है दोस्तों कि एक शराबी होता है और उस शराबी के जीवन में मधुआ का प्रवेश से उसका जीवन धीरे-धीरे सुधरने लगता है। तो इसी चीज़ को हम लोग कहानी में पढ़ने वाले हैं। देखिए, तो कहानी हम लोग स्टार्ट करते हैं मधुआ। आज सात दिन हो गए, पीने की कौन कहे, छुआ तक नहीं, आज सातवां दिन है सरकार। ठीक है, तो देखिए ये जो है ना, ये आपका बोलता है वो शराबी। ठीक है, ये शराबी जो है वो ठाकुर से बोलता है। देखिए आगे है कि तुम झूठे हो। कौन बोले? ठाकुर बोले कि तुम झूठे हो, अभी तो तुम्हारे कपड़े से महक आ रही है। ठीक है, वह, वह तो कई दिन हुए, सात दिन से ऊपर, कई दिन हुए अंधेरे में बोतल उड़ने लगा। ठीक है, तो ऐसे बोला शराबी, फिर बोला कि नहीं नहीं, हमको शराब के हाथ लगाए हुए भी कई दिन हो गया और अंधेरे में बोतल अभी तक हम लोग उड़े उड़े भी नहीं हैं।
कपड़े पर गिर जाने से नशा भी ना आया, ठीक है, और कपड़ा पर गिर गया होगा तो उसका जो कपड़े की महक है वो शराब जैसी आ रही होगी। और आपको कहने को क्या कहूँ, सच मानिए सात दिन, ठीक सात दिन से एक बूंद भी नहीं। और शराबी समझाता है ठाकुर साहब को कि नहीं नहीं, कपड़ा पर गिर गया होगा अंधेरा में, उसी से कपड़ा में से महक आ रही होगी, लेकिन सात दिन से ज़्यादा ही हो गया होगा, अभी तक शराब को छुए भी नहीं। देखिए, ठाकुर सरदार सिंह हंसने लगे। उसकी बात सुन करके, शराबी के बात सुन करके ठाकुर सरदार सिंह हंसने लगे। लखनऊ में लड़का पढ़ता था, ठीक है, ठाकुर साहब भी कभी-कभी वहीं आ जाते थे। उनको कहानी सुनने का चस्का था। ठाकुर साहब को कहानी सुनने का चस्का था। खोजने पर यही शराबी मिला, मैंने उनको कहानी सुनाने वाला यही शराबी व्यक्ति मिला। वह रात को दोपहर में कभी-कभी सवेरे भी आ जाता। अपनी लच्छेदार कहानी सुनाकर ठाकुर का मनोविनोद करता, मतलब ठाकुर को मनोरंजित करता, ठीक है। ठाकुर ने हंसते हुए कहा, तो आज पियोगे ना? शराबी से पूछे कि आखिर तुमको सात दिन जब हो गया है तो आज क्या पिएगा? तो झूठ कैसे कहूँ, शराबी बोलता है कि झूठ कैसे कहूँ, आज तो जितना मिलेगा सबको पियाऊंगा, ठीक है, आज तो जितना मिलेगा सबको पीऊंगा, मतलब जितना पैसा उसके पास मिलेगा उस सब पैसा को पी जाएगा। सात दिन चने चबेने पर बिताए हैं किस लिए? मतलब वो बोलता है शराबी कि सात दिन हम मान गए हैं चने चबेने पर, ठीक है, तो किस लिए माने हैं, आज तो मैं सब पी जाऊंगा जितना हमको पैसा मिलेगा। अद्भुत, सात दिन पेट काट कर आज अच्छा भोजन न करके तुम्हें पीने की सूझ रही है, ठीक है। ठाकुर बोले कि क्या अद्भुत बात है, सात दिन तुमको पेट काट के अच्छा भोजन न करने के बजाय तुमको शराब पीने के लिए सूझ रही है। यह भी सरकार मौज बहार की एक घड़ी है, एक लंबे दुखपूर्ण जीवन से अच्छी है, उसकी खुमारी में रूखे दिन काट लिए जा सकते हैं। शराबी बोला उनसे कि सरकार मौज बहार की एक घड़ी एक लंबे दुख पूर्ण जीवन से अच्छी है, ठीक है, मैंने लंबा दुख जीने से अच्छा है कि एक पल खुशी से जी लें, उसकी खुमारी में रूखे दिन काट लिए जा सकते हैं। अच्छा, आज दिन भर तुमने क्या क्या किया? ठाकुर जी ने पूछा। मैंने, अच्छा सुनिए, शराबी बोला कि अच्छा सुनिए, सवेरे कुहरा पड़ता था, मेरे धुआं से कंबल सा वह भी सूर्य के चारों ओर लिपटा था।
हम दोनों मुंह छिपाए पड़े थे। ठीक है, मैंने वो कंबल के नीचे मुंह छिपा करके पड़ा था। ठाकुर साहब ने हंसकर कहा, अच्छा तो इस मुंह छिपाने का कोई कारण? तो सात दिन से एक बूंद भी गले में न उतरी थी, भला मैं कैसे मुंह दिखा सकता था, ऐसे शराबी जवाब दिया। और जब बारह बजे धूप निकली तो फिर लाचारी थी। उठा, हाथ मुंह धोने में जो दुख हुआ सरकार, वह क्या कहने की बात है। पास में पैसे बचे थे, चना चबाने से दांत भाग रहे थे, कटकटी लग रही थी। पराठे वाले के यहाँ पहुँचा, धीरे धीरे खाता रहा और अपने को सेंकता भी रहा। मैंने शराबी ठाकुर से ऐसे बोला। फिर गोमती के किनारे चला गया, घूमते घूमते अंधेरा हो गया, बूंदें पड़ने लगी, तब कहीं भागा और आपके पास आ गया। ठीक है, इतना काम वो दिन भर में शराबी कर चुका था। अच्छा, जो उस दिन तुमने गडरिये वाली कहानी सुनाई थी जिसमें आसफुद्दौला ने उसकी लड़की का आंचल भुने हुए भुट्टे के दानों के बदले मोतियों से भर दिया, वह क्या सच है? ठाकुर जी ने ऐसे पूछा। सच? अरे वह गरीब लड़की भूख से उसे चबाकर थू थू करने लगी, रोने लगी। ऐसे निर्दय दिल्लगी बड़े लोग कर ही बैठते हैं। सुना है श्री रामचंद्र जी ने भी हनुमान से ऐसा ही किया था, ऐसा रिप्लाई दिया। ठाकुर साहब ठठाकर हंसने लगे, पेट पकड़कर हंसते हंसते लौट गए। सांस बटोरते हुए संभल कर बोले, और बड़प्पन किसे कहते हैं? कंगाल तो कंगाल, गधे लड़की, भला उसने कभी मोती देखे थी? चबाने लगी। मतलब एक भूखी लड़की होगी दोस्तों, उसको मोती मिला होगा हाथ में और वो उसको चबाने लगी होगी। ठीक है, तो उसी का कहानी वो पिछले दिन शराबी सुनाया था ठाकुर को। मैं सच कहता हूँ, आज तक तुमने जितनी कहानियाँ सुनाई सब में बड़ी ठीस थी। किसने बोला? ठाकुर साहब ने। शाहजादों के दुखड़े, रंग महल की अभागनी बेगमों के निष्फल प्रेम, करुण कथा और पीड़ा से भरी हुई कहानियां ही तुम्हें आती है, पर ऐसी हंसने वाली कहानियां और सुनाओ तो मैं तुम्हें अपने सामने ही बढ़िया शराब पिला सकता हूँ। ठाकुर जी ऐसा प्रस्ताव शराबी के पास रखे। सरदार, बूढ़ों से सुने हुए वे नवाबों के सोने से दिन, अमीरों की रंग रेलियां, दुखड़े की दर्द भरी आहें, रंग महलों में घुल घुल कर मरने वाली बेग में अपने आप सिर में चक्कर काटती रहती है। मैं उनकी पीड़ा से रोने लगता हूँ। अमीर कंगाल हो जाते हैं, बड़ों बड़ों के घमंड चूर होकर धूल में मिल जाते हैं, तब भी दुनिया बड़ी पागल है। मैं उसके पागलपन को भूलने के लिए शराब पीने लगता हूँ सरकार, ऐसा शराबी बोला ठाकुर से, नहीं तो यह बुरी बला कौन अपने गले लगाता। मैं शराबी का कहने का मतलब है कि दुनिया भर के टेंशन को अपने सर से भुलाने के लिए, दिमाग से हटाने के लिए मैं शराब पी लेता हूँ, नहीं तो इतना खराब आदत शराब पीने वाला मैं क्यों करता, ऐसा सफाई दिया ठाकुर साहब से। ठाकुर साहब उगलने लगे थे, ठीक है, माने उगने लगे थे वो, उनको अब बोरिंग लगने लगा था। अंगीठी में कोयला दहक रहा था, शराबी सर्दी से ठिठुरा जा रहा था, वह हाथ सेकने लगा। सहसा नींद से चौंक कर ठाकुर साहब ने कहा, अच्छा जाओ, मुझे नींद लग रही है, वह देखो एक रुपया पड़ा है, उठा लो, लल्लू को भेजते जाओ। मैंने ठाकुर ने बोला कि जाओ वहाँ एक रुपया पड़ा है उसको उठा लेना और लल्लू उसका नौकर था उसको भेजते जाओ। शराबी रुपया उठाकर धीरे से खिसका। लल्लू ठाकुर साहेब का जमादार था। उसे खोजते हुए जब वह फाटक पर की बगल वाली कोठरी के पास पहुंचा तो उसे सुकुमार कंठ से सिसकने का शब्द सुनाई पड़ा। मैंने एक बालक के सिसकने का शब्द सुनाई दिया। वह खड़ा होकर सुनने लगा। तो तो सुअर रोता क्यों है? कड़वा आवाज सुनाया, कुंवर साहब ने दो ही लात न लगाई है। तो सुअर रोता क्यों है? कुंवर साहब ने तो दो ही लात न लगाई है, कोई गोली तो नहीं मारी ना। करका स्वर में लल्लू बोल रहा था, ठीक है, तो किससे ऐसे बोल रहा था? तो मधुआ से। किंतु उत्तर में सिसकियों के साथ एक एकाध हिचकी सुनाई पड़ जाती थी। अब और भी कठोरता से लल्लू ने कहा, मधुआ जा सो रहा, नखरा न कर, नहीं तो उठूंगा तो खाल उधेड़ दूंगा, समझा ना। ने कड़वा आवाज में ऐसा वो बोल रहा था। शराबी चुपचाप सुन रहा था। बालक की सिसकी और बढ़ने लगी। फिर उसे सुनाई पड़ा, ले अब भागता है कि नहीं, क्यों मार खाने पर तुला है। लल्लू ऐसे बोल रहा था मधुआ से। भयभीत बालक बाहर चला जा रहा था। शराबी ने उसके छोटे से सुंदर गोरे मुंह को देखा।
आंसू की बूंदें ढुलक रही थी। बड़े दुलार से उसका मुंह पोंछते हुए उसे लेकर वह फाटक से बाहर चला आया। कौन? तो शराबी। किसको लेकर के? मधुआ को लेकर के। दस बज रहे थे, रात के दस बज रहे थे। कड़ाके की सर्दी थी। दोनों चुपचाप चलने लगे। शराबी की मौन सहानुभूति को उस छोटे से सरल हृदय ने स्वीकार कर लिया। वह चुप हो गया। अभी वह एक तंग गली पर रुका ही था कि बालक के फिर से सिसकने की उसे आहट लगी। वह झिड़क कर बोल उठा, अब क्यों रोता है रे छोकरे? मैंने शराबी मधुआ से बोला, मैंने दिन भर से कुछ खाया नहीं है, कुछ खाया नहीं। मधुआ बोला कि मैंने दिन भर से कुछ नहीं खाया है। तो शराबी बोला कि कुछ नहीं खाया, इतने बड़े अमीर के यहाँ रहता है और दिन भर तुझे खाने को नहीं मिला। यही तो मैं कहने गया था जमादार के पास, मार तो रोज ही खाता हूँ। मधुआ बोला कि यही तो मैं कहने गया था कि मैं रात मैंने दिन भर में कुछ नहीं खाया हूँ, कृपया खाना दे दो, तो मुझे मार खाने को मिल गया, आज तो खाना भी नहीं मिला। मधुआ बोला, ठीक है, ऐसी बात। कुंवर साहब का ओवरकोट लिए खेल में दिन भर साथ रहा था। सात बजे लौटा तो और भी नौ बजे तक कुछ काम करना पड़ा। आटा रख नहीं सकता था, रोटी बनती तो कैसे। जमादार से कहने गया था। भूख की बात कहते कहते बालक के ऊपर उसकी दीनता और भूखे ने एक साथ ही जैसे आक्रमण कर दिया। वह फिर हिचकियाँ लेने लगा। मैंने शराबी को मधुआ कहानी सुनाने लगा कि मैं दिन भर कुंवर साहब के ओवरकोट लिए खेल ही रहा था, फिर वो काम किया, फिर ये काम किया, खाने का मौका ही नहीं मिला। तो ऐसे बोलते बोलते उसको भूख के चलते हिचकी आने लगा। शराबी उसका हाथ पकड़कर घसीटता हुआ गली में ले चला गया। एक गंदी कोठरी का दरवाज़ा ढकेल कर बालक को लिए हुए वह भीतर पहुंचा। टटोलते हुए सलाई से मिट्टी की ढिबरी जलाकर वह फटे कंबल के नीचे से कुछ खोजने लगा। एक पराठे का टुकड़ा मिला। तो मैंने जब माचिस से अपने दिया को जलाया तब उसको एक कंबल के नीचे खोजने से एक पराठे का टुकड़ा मिला। शराबी उसे बालक के हाथ में देकर बोला, तब तक तू इसे चबा, मैं तेरा गड्ढा भरने के लिए कुछ और ले आऊं। मैंने पराठा खोज कर उसे दिया कि तब तक तुम इसको खाओ और मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर के बाहर से आता हूँ।
सुनता है रे छोकरे, रोना मत, रोएगा तो खूब पीटूंगा, मुझे रोने से बड़ा वैर है। ठीक है, ऐसा बोला शराबी, ऐसे बोल के उसको बोला कि पाजी कहीं का, मुझे भी रुलाने का। ठीक है, और ऐसा बोल करके शराबी गली के बाहर भागा। उसके हाथ में एक रुपये था, बारह पैसे का एक देसी अद्धा और दो पैसे की चाय, दो पैसे की पकौड़ी, नहीं नहीं आलू मटर अच्छा न सही, चारों आने का मांस ही ले लूँगा, पर यह छोकरा, इसका गड्ढा तो भरना होगा, यह कितना खाएगा और क्या खाएगा, उसके दिमाग में ऐसा चलने लगा। ओह, आज तक तो कभी मैंने दूसरे के खाने का सोच किया ही नहीं, तो क्या ले चलूं, पहले एक आधा ही ले लूं। मैंने उसको लगा कि पहले मैं अपना शराब ही ले लेता हूँ, तब कुछ लूँगा। इतना सोचते सोचते उसकी आंखों पर बिजली के प्रकाश की झलक पड़ी। उसने अपने को मिठाई की दुकान पर खड़ा पाया। शराबी अपने को मिठाई की दुकान पर खड़ा पाया। वह शराब का आधा लेना भूल कर मिठाई पूड़ी खरीदने लगा। नमकीन लेना भी न भूला। पूरा एक रुपया सामान लेकर वह दुकान से हटा। जल्द पहुंचने के लिए एक तरफ से दौड़ने लगा। मैंने वो शराब नहीं लिया और एक रुपया उसका इन्वेस्ट हो गया यही सब खाने पीने के सामान लेने में, और वो जल्दी पहुंचने के लिए दौड़ने भी लगा। अपनी कोठरी में पहुंचकर उसने दोनों की पात बालक के सामने सजा दी। मैंने जो खाने के लिए जो पत्ता वाला मिलता है ना, जिसको दोना बोलते हैं, उसका पात सजा दिया। उसकी सुगंध से बालक के गले में एक तरावट पहुंची, मैंने उसमें उसके मुंह में लार जम गया। वह मुस्कुराने लगा। शराबी ने मिट्टी के गगरी से पानी उड़ेलते हुए कहा, नटखट कहीं का हंसता है, सौंधी बांस नाक में पहुंची ना, ले खूब ढूंस कर खा ले और फिर रोया की पीटा, मैंने रोना मत, खा ले भरपेट। दोनों ने बहुत दिन पर मिलने वाले दो मित्रों की तरह साथ बैठकर भर पेट खाया। गीली जगह में सोते हुए बालक ने शराबी का पुराना बड़ा कोट ओढ़ लिया था। जब उसे नींद आ गई तो शराबी भी कंबल तान कर बड़बड़ाने लगा और सोचा था, आज सात दिन में भर पेट पीकर सोऊंगा, लेकिन वह छोटा सा रोना पाजी न जाने कहाँ से आ धमका। वो तो सोचा था कि मैं आज भर पेट दारू पीऊंगा, लेकिन बेचारा वो आ गया। ठीक है, उसी को खाने खिलाने में इसका पैसा समाप्त हो गया। एक चिंतापूर्वक आलोक में आज पहले पहल शराब ने आंख खोलकर कोठरी में बिखरी हुई दरिद्रता की अभिवृद्धि को देखा और देखा घुटनों से ठूठी लगाए हुए उस निरीह बालक को। उसने तिलमिलाकर मन ही मन प्राण किया, आ, किसने ऐसे सुकुमार फलों को कष्ट देने के लिए निर्दयता की सृष्टि की। मैंने शराबी सोचा कि इतना सुंदर बालक को किसने ऐसे भूखे पेट रहने के लिए इस सृष्टि की रचना की। आ हरि नियति, तब इसको लेकर मुझे घर बारी बनना पड़ेगा क्या। मैंने ऐसा ये सोचने लगा शराबी। दुर्भाग्य जिसे मैंने कभी सोचा भी न था, मेरी इतनी माया ममता जिस पर आज तक केवल बोतल का ही अधिकार था, इसका पक्ष क्यों लेने लगा। शराबी मन ही मन सोचने लगा कि मैं आज तक बोतल के सिवा किसी के बारे में सोचा ही नहीं, लेकिन आज इस बालक के ऊपर मोह माया कहाँ से हमको आने लगा। इस छोटे से पाजी ने मेरे जीवन के लिए कौन सा इंद्रजाल रचने का बीड़ा उठाया है। तब क्या करूं, कोई काम करूं, कैसे दोनों का पेट चलेगा, नहीं भगा दूं इसे, आंख तो खोले। वह सोचने लगा कि मैं काम करूं, पैसा कमाऊं, तभी तो दोनों खाऊंगा, कि इसको यहाँ से भगा दूं। ऐसा ऐसा बात जो है वो सोचने लगा। बालक अंगड़ाई ले रहा था, वह उठ बैठा। शराबी ने कहा, ले उठ, कुछ खा ले, अभी रात का बचा हुआ है और अपनी राह देख, तेरा नाम क्या है रे। वह पूछा कि ले कुछ खा ले, रात वाला जो बचल है और खा के तू अपना राह देख। तभी उसका नाम पूछने लगा। बालक ने सहज हंसी हंसकर कहा, मधुआ। भला हाथ मुंह भी न धोऊं, खाने लगूं, जाऊंगा कहाँ। मैंने वो हंस के कहा कि हाथ भूत हाथ मुंह तो धोने दीजिए, मैं खाने के बाद जाऊंगा कहाँ, ऐसा हंस के बोला। आह, कैसे बताऊं इसे कि चला जाए, कह दूं कि भाड़ में जा, किंतु वह आज तक दुख की भट्टी में जलता ही तो रहा है। तो वह चुपचाप घर से झलाकर सोचता हुआ निकला। मैंने शराबी ऐसा सोच रहा था कि कह दूं कि तू भाग जा जहां जाना है। ले पाजी, अब यहाँ लौटूंगा ही नहीं, तू ही इस कोठरी में रह, ऐसा वो मन ही मन सोचने लगा। शराबी घर से निकला। गोमती किनारे पहुंचने पर उसे स्मरण हुआ कि वह कितनी ही बातें सोचता आ रहा था, पर कुछ भी सोच ना सका। हाथ मुंह धोने में लगा। उजली हुई धूप निकल आई थी। वह चुपचाप गोमती की धारा में देखता रहा था, देख रहा था। धूप की गर्मी से सुखी होकर वह चिंता भुलाने का प्रयत्न कर रहा था कि किसे ने पुकारा, भले आदमी रहे कहाँ, सालों पर दिखाई पड़े, तुमको खोजते खोजते मैं थक गया। शराबी ने चौंक कर देखा, वह कोई जान पहचान का तो मालूम होता था, पर कौन है यह ठीक ठीक न जान सका।
मैंने कोई शराबी को पुकारा था भले आदमी कहकर। उसने फिर कहा, तुम ही से कह रहा हूँ, सुनते हो? उठा ले जाओ अपनी शान धरने की कल, नहीं तो सड़क पर फेंक दूंगा। एक ही तो कोठरी जिसमें मैं दो रुपये किराया देता हूँ, उसमें तू मुझे उसमें मुझे अपना कुछ रखने के लिए नहीं है। ओहो राम जी तुम हो, भाई मैं भूल गया था, ऐसा शराबी बोला। तो चलो आज ही उसे उठा लाता हूँ। कहते हुए शराबी ने सोचा, अच्छी रही उसी को बेचकर कुछ दिनों तक काम चलेगा। ऐसे मन में वो सोचने लगा शराबी। गोमती नहाकर राम जी उसका साथी पास ही अपने घर पर पहुंचा। शराबी को कल देते हुए उसने कहा, ले जाओ, किसी तरह मेरा इसे पीछा छूटे। बहुत दिनों पर आज उसको कल ढोना पड़ा। किसी तरह अपनी कोठरी में पहुंचकर उसने देखा कि बालक चुपचाप बैठा है। बड़बड़ाते हुए उसने पूछा, क्यों रे, तूने कुछ खा लिया है कि नहीं? शराबी ने पूछा मधुआ से। भर पेट खा चुका हूँ और वह देये तुम्हारे लिए भी रख दिए हैं, मधुआ ऐसा बोला। कहकर वह अपनी मधुर हंसी से उसे रूखी कोठरी में तर कर दिया। आगे देखिए, शराबी एक क्षण भर चुप रहा, फिर चुपचाप जल पान करने लगा। मन ही मन सोच रहा था, यह भाग्य का संकेत नहीं तो और क्या है। चलूं फिर कल लेकर शान देने का काम चल आ, चलता करूं। दोनों का पेट भरेगा तो सही काम करने से, ठीक है। वही पुराना चरखा फिर सिर पर पड़ा, नहीं तो दो बात किस्सा कहानी इधर उधर की कहकर अपना काम चला ही लेता था। मैंने वो सोचा कि पहले तो हम कैसे भी करके कहानी सुना करके पैसा कमा के अपना जीवन हम व्यतीत कर ही लेते थे, लेकिन अब चरखा ही सही, चरखा ही चला करके दोनों का पेट भर लूँगा। फिर अब तो बिना कुछ किए धरे नहीं चलने का, क्योंकि साथ में अब दो आदमी आ गए हैं ना, तो बिना कुछ काम किए तो दोनों का पेट नहीं भरेगा। जल पीकर बोला, क्यों रे मधुआ, अब तू कहाँ जाएगा? मधुआ बोला, कहीं नहीं। यह लो, फिर क्या यह जमागड़ी है कि मैं खोद खोद कर तुझे मिठाई खिलाता रहूँगा? तब तो काम करना चाहिए, करेगा? तो मधुआ बोला, जो कहो। अच्छा तो आज मेरे साथ घूमना पड़ेगा, यह कल तेरे लिए लाया हूँ, चल आज से तुझे शान देना सिखाऊंगा। शराबी बोला, ठीक है, कहाँ रहूँगा इसका कुछ ठीक नहीं, पेड़ के नीचे रात बिता सकेगा ना? ऐसा शराबी मधुआ से पूछा। मधुआ बोला, कहीं भी रह सकूंगा, पर उस ठाकुर की नौकरी न कर सकूंगा। शराबी ने एक बार स्थिर दृष्टि से उसे देखा। बालक की आंखें दृढ़ निश्चय की सौगंध खा रही थी। शराबी ने मन ही मन कहा, बैठे बिठाए हत्या कहाँ से लगी, अब तो शराब न पीने की मुझे भी सौगंध लेनी पड़ी। मैंने अब तो शराब जैसे कि मैं नहीं पी सकूंगा ऐसे मुझे लगने लगा। वह साथ ले जाने वाली वस्तुओं को बटोरने लगा। एक गट्ठर का और दूसरा कल का बोझ, दो बोझ हुए।
शराबी ने पूछा, तू किसे उठाएगा? मधुआ बोला, जिसे कहो। अच्छा, तेरा बाप जो मुझको पकड़े तो? शराबी बोला मधुआ से। कोई नहीं पकड़ेगा, मधुआ बोला। चलो भी, मेरे बाप माँ बाप मर गए, मधुआ ऐसे शराबी से बोला। शराबी आश्चर्य से उसका मुंह देखता हुआ कल उठाकर खड़ा हो गया। बालक ने गठरी ला दी, दोनों कोठरी छोड़कर चल पड़े। अब हम लोग इस कहानी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए, तो पहला पॉइंट है यहाँ से यहाँ से कि शराबी ने शराब को कितने दिनों से नहीं पिया था? तो सात दिनों से। तुम झूठे हो, अभी तो तुम्हारे कपड़ों से महक आ रही है, किसने किसकी कथन है? तो देखिए, ये शराबी के लिए ठाकुर जी ने बोले थे। मौज बहार की एक घड़ी एक लंबे दुखपूर्ण जीवन से अच्छा है, तो किसने बोला था? तो शराबी ने। ठाकुर सरदार सिंह ने शराबी को कितने रुपए दिए? एक रुपए। ठाकुर सरदार सिंह के जमादार का नाम क्या था? लल्लू। मधुआ जा सो रहो, किसका कथन है? तो लल्लू का कथन है। वे अब भागता है कि नहीं, क्यों मार खाने पर तुला है, किसने बोला? मधुआ, लल्लू ने बोला मधुआ से। कुंवर साहब का ओवरकोट लिए खेल में दिन भर कौन साथ रहा? मधुआ। शराबी को फटे कंबल के नीचे क्या मिला था? तो पराठे का टुकड़ा। मुझे रोने से बड़ा बैर है, किसने बोला? शराबी ने मधुआ से बोला। शराबी ने मिठाई दुकान से कितने रुपए का सामान लिया? एक रुपए का। मधुआ शराबी के यहाँ ओढ़ कर क्या सोया? तो बड़ा पुराना कोट ओढ़ कर सोया। इस छोटे से पाजी ने मेरे जीवन के लिए कौन सा इंद्रजाल रचने का बीड़ा उठाया है? तो शराबी ये सोच रहा था। शराबी किस नदी के तट पर गया? तो गोमती नदी के तट पर। राम जी कौन था? तो शराबी का साथी था राम जी। राम जी ने शराबी को क्या हटाने को कहा? तो शान धराने की कल हटाने को कहा। राम जी कितने रुपए किराने किराया देता था? दो रुपया। बहुत दिन के बाद शराबी ने क्या ढोया? शान ढोने की मशीन ढोया। मधुआ के माता पिता मर गए थे। शराब न पीने की सौगंध किसे लेनी पड़ी? शराबी को। चल आज से तुझे शान देना सिखाऊंगा, किसने बोला? तो शराबी ने मधुआ से बोला। आगे है कि इनमें से कौन सी कृति उपन्यास है? तो इरावती उपन्यास है। कहीं भी रह सकूंगा पर उस ठाकुर की नौकरी न कर सकूंगा, किसने बोला? मधुआ ने कहा। मधुआ कहानी के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद की मधुआ कहानी किसके बारे में है? तो शराबी के हृदय परिवर्तन के बारे में यह कहानी है।
अब हम लोग इस चैप्टर से संबंधित महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो चलिए आरंभ करते हैं। देखिए, पहला नंबर का प्रश्न है कि शराबी ने शराब को कितने दिनों से नहीं पिया था? तो सात दिनों से। आगे है कि तुम झूठे हो, अभी तो तुम्हारे कपड़ों से महक आ रही है, किसका कथन है? तो यह जो कथन है यह है शराबी का कथन है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसके बाद है कि मौज बहार की एक घड़ी एक लंबे दुखपूर्ण जीवन से अच्छा है, यह किसका कथन है? तो ये शराबी का कथन है। ठाकुर सरदार सिंह ने शराबी को कितने रुपए दिए थे? तो एक रुपए। ठाकुर के जमादार का नाम क्या था? तो बताना है उसका नाम, तो उसका नाम क्या था? लल्लू था। मधुआ जा सो रहे, किसने बोला? तो लल्लू ने बोला ठाकुर मधुआ से। आगे है इसके बाद कि आ, वे अब भागता है कि नहीं, क्यों मार खाने पर तुला है, किसने कहा? तो लल्लू ने कहा मधुआ से। कुंवर साहब का ओवरकोट लिए दिन भर कौन खड़ा था? तो मधुआ। आगे है इसके बाद कि शराबी को फटे कंबल के नीचे क्या मिला? तो पराठे का टुकड़ा मिला। मुझे रोने से बड़ा बैर है, किसने बोला? शराबी ने। शराबी ने मिठाई दुकान से कितने रुपए का सामान लिया? तो एक रुपए का सामान उसने ले लिया, जितने पास उसके पास जितने रुपए थे। आगे है कि मधुआ शराबी के यहाँ क्या ओढ़कर सोया? तो मधुआ जो है ना शराबी के यहाँ बड़ा पुराना कोट ओढ़कर सोया था। इस छोटे से पाजी ने मेरे जीवन के लिए कौन सा इंद्रजाल रचने का बीड़ा उठाया है, यह कौन सोचता है? तो यह शराबी सोचता है। शराबी किस नदी के तट पर गया? तो शराबी जो है ना दोस्तों गोमती नदी के तट पर गया। राम जी कौन था? तो शराबी का मित्र था, शराबी का साथी था। आगे है कि राम जी ने शराबी को क्या हटाने को कहा था? तो राम जी ने शराबी को शान धरने की कल हटाने को कहा था। राम जी कितने रुपए किराया देता था? दो रुपए किराया देता था। बहुत दिनों के बाद शराबी ने क्या ढोया? तो सान ढोने की मशीन ढोया। मधुआ के माता पिता क्या थे? तो मर गए थे। आगे है कि शराब न पीने की सौगंध किसने लेनी पड़ी? तो शराबी को। चल आज से तुझे शान देना सिखाऊंगा, किसने बोला? शराबी ने मधुआ से बोला। इनमें से कौन सी कृति जो है ना वो उपन्यास है? कौन सी कृति जो है उपन्यास है? इरावती। कहीं भी रह सकूंगा पर उस ठाकुर के यहाँ नहीं रह सकूंगा, कौन बोला था? तो शॉर्टली यह बात मधुआ बोली थी, सॉरी मधुआ बोला था। आगे देखिए, प्रसाद जी की परिवार किस प्रसिद्ध परिवार का था? देखिए ये जो है ना वो शुरू में भी आया था, तो किस परिवार से संबंधित है? तो सुधानी साहू परिवार से। मधुआ कहानी के लेखक कौन हैं? तो जयशंकर प्रसाद मधुआ कहानी के लेखक हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार हम लोग हर एक कहानी को पढ़ेंगे, उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानेंगे और अंत में उससे संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का प्रश्न उत्तरी करेंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले कहानी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।